स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। National council of science museum NCSM की तरफ से ITI pass out, tenth pass out और डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए परमानेंट जॉब की वैकेंसीज आई हैं, जिसमें आईटीआई के अलग अलग ट्रेड यहाँ पे टेक्नीशियन ए की पोस्ट पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। वैकेंसी देखिए यहाँ पे कम है, पंद्रह पोस्ट है टोटल टेक्नीशियन ए की, जिसमें यहाँ पे पैंतीस साल तक की एज वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। साथ में एक पोस्ट आपको दिखेगी कार्यालय सहायक ग्रेड थ्री की, टोटल चार पोस्ट है, जहां पे पच्चीस तक आ, साल तक की एज के कैंडिडेट जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी सैलरी भी अप्रॉक्स थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास होगी और ये परमानेंट जॉब है। अलग अलग लोकेशन पे इसमें पोस्टिंग आपको मिल सकती है। आईटीआई के चार से पाँच ट्रेड ऐसे हैं जो इस फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। कंप्लीट नोटिफिकेशन देखेंगे, साथ में इसके फॉर्म जो है भरने स्टार्ट हो चुके हैं सत्ताईस फरवरी से। फॉर्म भरना अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो कमेंट सेक्शन में एक बार बता दीजिएगा, आपको एक फॉर्म भरने का सेपरेट वीडियो मोबाइल फ़ोन से मिल जाएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। साथ में एक टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे आप जुड़ जाइएगा, tech study ITI Telegram channel है, वहाँ भी हम आपको सारी अपडेट प्रोवाइड करते रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सभी तरह के पीडीएफ भी वहाँ पे आपको हम प्रोवाइड कर देते हैं। तो आइए यहाँ पे कंप्लीट नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं एंड देखते हैं क्या क्या एजुकेशनल क्राइटेरिया वहाँ पे रखा गया है, कौन कौन से ट्रेड के कैंडिडेट्स फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो ये यहाँ पे वैकेंसी आप देख सकते हैं, दो हज़ार तेईस का ये दो बटे दो हज़ार तेईस नोटिफिकेशन है। वैकेंसी जो हमने आपको बताई वही यहाँ पे, जैसे इसमें टेक्नीशियन ए की अगर आप पोस्ट देखेंगे टोटल पाँच पोस्ट है आपका central research and training laboratory Kolkata के लिए, जिसमें अनरिजर्व की दो है, एससी कैटेगरी की तीन पोस्ट है। अनरिजर्व में सभी तरह के कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, आप भले ओबीसी से बिलोंग करते हो, एससी एसटी किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, बट एक चीज़ होगा कि अनरिजर्व कैटेगरी में फॉर्म भरने पे आपको फीस जो होगी वो पे करनी पड़ेगी। फिर यहाँ पे दो पोस्ट है रीजनल साइंस सेंटर भुवनेश्वर के लिए, पांच पोस्ट है आपका north east zone regional science centre Guwahati के लिए, दो पोस्ट है आपका साइंस सिटी कोलकाता और एक पोस्ट है आपका रीजनल साइंस सिटी लखनऊ के लिए। इसी तरह से आप ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट देख सकते हैं, कोलकाता के लिए तीन और एक कोलकाता के लिए एक पोस्ट है। आर्टिस्ट की एक पोस्ट है, जिसमें से हम लोग फोकस करेंगे technician A, technical assistant A, जो कि डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए है, सिर्फ कोलकाता के लिए निकाली गई है। अब यहाँ पे अगर बात करें पहली पोस्ट जो है ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड थ्री की, तो इसमें सिर्फ एक पोस्ट है कोलकाता में, तीन पोस्ट है आपका जो म्यूजियम हेडक्वार्टर है यहाँ पे कोलकाता में। इसमें आपका जो total in hand salary starting होगा चौंतीस हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये पर मंथ होगा, जो कि आपका इस पे मैट्रिक्स में रखा जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर आप यहाँ पे टेंथ पास हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन साथ में आपको यहाँ पे दस मिनट ड्यूरेशन का एक पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश का और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी का जो कंप्यूटर टेस्ट है दस हज़ार पाँच सौ से बटे नौ हज़ार की डिस्पर्सन होना चाहिए पर आवर, ये आपको पास करना पड़ेगा। एज लिमिट यहाँ पे पच्चीस साल रखी गई मैक्सिमम एज, मिनिमम जो है अट्ठारह साल रखी गई है। जॉब डिस्क्रिप्शन की अगर बात करें तो यहाँ पे जो डाक हुआ, टिकट्स इशू हुए, फोटोकॉपी हुआ, मेंटेनेंस हुआ फाइल्स का, ये सब आपको करना पड़ेगा। Then artist ए की पोस्ट है, इसमें डिप्लोमा मांगा गया है। इसके बाद आपका आता है टेक्नीशियन ए। अब टेक्नीशियन ए में देखिएगा कारपेंटर की एक पोस्ट है, फिटर की दो, ये ड्राफ्टमैन मैकेनिकल है, ध्यान दीजिएगा सिविल नहीं है, और इलेक्ट्रॉनिक्स की एक है। टोटल पाँच पोस्ट यहाँ पे है कोलकाता के लिए। फिर अगर बात करें भुवनेश्वर के लिए तो कारपेंटर की एक और फिटर की एक पोस्ट है। Then यहाँ बात करें Guwahati north east zone Kolkata के लिए तो फिटर की दो है, कारपेंटर की दो, इलेक्ट्रीशियन की एक, टोटल पाँच पोस्ट है। कोलकाता का ही अगर बात करें तो कारपेंटर की एक है, कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग की दो पोस्ट है यहाँ पे, और रीजनल साइंस सेंटर लखनऊ में कारपेंटर की एक पोस्ट निकाली गई अनरिजर्व कैटेगरी में। यहाँ पे आपकी जो सैलरी होगी देख लीजिए, यहाँ पे जो सैलरी आपकी रहेगी कोलकाता के लिए चौंतीस हज़ार सात सौ पच्चीस, भुवनेश्वर में बत्तीस तीन सौ चार, गुवाहाटी में पैंतीस दो सौ चौरानवे और लखनऊ में बत्तीस तीन सौ चार रुपये per month in hand salary आपकी आएगी। ये परमानेंट जॉब है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे टेंथ पास होना है, साथ में आपको आईटीआई होना चाहिए। जो ऊपर ट्रेड बोले गए उन ट्रेड्स में आपके पास आईटीआई रहना चाहिए। एंड एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एक साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है after obtaining the certificate for course duration of two years. ठीक है, अगर आपका कोर्स ड्यूरेशन वन ईयर है उस केस में टू इयर्स का रिलेवेंट एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। तो जो कैंडिडेट्स आईटीआई के बाद एक्सपीरियंस ले चुके हैं काम करने का, उनके लिए काफ़ी बेटर अपॉर्चुनिटी है। आप लोग यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो जैसे कारपेंटर एक साल का ट्रेड है तो यहाँ पे एक साल की आईटीआई प्लस टू इयर्स का एक्सपीरियंस देना पड़ेगा आपको। फिटर, ड्राफ्टमैन, इलेक्ट्रॉनिक्स ये सब टू इयर्स के हैं तो आपको टू इयर्स का आईटीआई प्लस वन ईयर का एक्सपीरियंस देना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे कारपेंटर ही एक ऐसा ट्रेड है I think, हाँ, जो एक साल का है, बाकी सभी ट्रेड जो हैं दो साल के हैं। तो आप लोग एक बार कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके पास एक्सपीरियंस एंड आप अप्लाई करने जा रहे हैं या नहीं। अपर एज लिमिट यहाँ पे भी पैंतीस साल रखी गई है। देखिए एक्सपीरियंस बेस पे वैकेंसीज आती रहती परमानेंट, इसीलिए हम कहते हैं आप लोग कभी भी आईटीआई करके खाली मत बैठिए, एटलीस्ट कहीं ना कहीं कोई एक्सपीरियंस गेन करिए, आपको काफ़ी फ़ायदा वहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे काम क्या रहेगा देख लीजिए, कारपेंट्री एंड फिटर का काम क्या होगा, फैब्रिकेशन, हैंडलिंग, पैकिंग, इंस्टॉलेशन, इन सब का काम होगा। ड्राफ्टमैन का काम होगा ट्रैकिंग एंड ड्राइंग का, मेंटेनेंस ऑफ मैकेनिकल इक्विपमेंट्स का। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल का काम होगा ड्राइंग ट्रैक करना, ऑपरेशन और मेंटेनेंस करना इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट्स का। तो यहाँ पे काम भी दिया गया है सारा। Then बात करें टेक्निकल असिस्टेंट, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा मांगा गया और एक पोस्ट पे यहाँ पे कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा मांगा गया है, क्योंकि एक post electronics and computer science की है, दो पोस्ट जिसमें या तो अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा हो या आपने कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा किया हो, ठीक है, उस केस में आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आपने बीसीए किया हो तब भी इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। यहाँ पे इसमें भी पैंतीस साल तक की एज रखी गई है। यहाँ पे किसी एक्सपीरियंस की डिमांड जो है वो नहीं की गई है।
फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरे जाएंगे। फोटो एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना पड़ेगा हंड्रेड के बी हंड्रेड के बी तक का। कैसे रिसाइज करना उस पर हमने एक वीडियो बनाया, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। आप कोई भी फ़ोटो आसानी से रिसाइज कर पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ आ जाती है एप्लीकेशन फ़ीस की। काफ़ी हायर साइड रखी जाती है ऐसे डिपार्टमेंट्स में फ़ीस। तो यहाँ पे आठ सौ पचासी रुपये फ़ीस है, सात सौ पचास प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी है। ये आपका अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी के लिए है। अगर यहाँ पर बात करें women candidate, SC, ST and PWD ex serviceman candidates की, तो उनकी यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगी। फॉर्म भरने की लास्ट डेट 27 मार्च 2023 है। फॉर्म भरने का वीडियो आपको सेपरेट मिल जाएगा चैनल पे, उसके लिए बस आप चैनल के साथ जुड़ जाइएगा एंड अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.